स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने रवि भवन में कहा कि महिला सशक्तिकरण की प्रेरणा देने वाली हर महिला का सम्मान और प्रोत्साहन करने में समय लगता है। उन्होंने प्रसन्नता व्यक्त की, प्रथम महिला एम्बुलेंस चालक डागा महिला अस्पताल में कार्यरत थी। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने स्वास्थ्य सेवा में पहली महिला एम्बुलेंस चालक गोपीनाथ लोनारे को शॉल और नारियल देकर सम्मानित किया। महाराष्ट्र की संस्कृति प्रगतिशील है। महिलाओं के सम्मान की शिक्षा देने वाले माओ जीजाओं महिलाओं के लिए शिक्षा के द्वार खोलने वाली क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फूले, भारत की पहली महिला डॉक्टर आनंदीबाई जोशी, देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनने वाली प्रतिभाबाई पाटिल जैसी कई महिलाएं स्वास्थ्य सेवा में पहली महिला एम्बुलेंस चालक विषया गोपीनाथ लोनार को भी यही विचार विरासत में मिला था। उन्होंने कहा कि उनका व्यक्तित्व समाज की युवा महिलाओं को प्रेरित कर रहा है। लोनारे ने कहा, ड्राइवर का पेशा लेने के बाद मैं गर्भवती महिलाओं और माताओं को सेवा प्रदान करने में सक्षम होने के लिए बहुत खुश और संतुष्ट हूँ, जो हमेशा 24 घंटे ड्यूटी पर रहती है। स्वास्थ्य उपनिदेशक डॉक्टर डागा अस्पताल के चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर संजय जायसवाल एवं चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर सीमा परवेकर बहुत उत्साहजनक थी। उन्होंने संघर्ष के डर के बिना समाज में लड़कियों की बेहतरी के लिए काम करना जारी रखने का संकल्प व्यक्त किया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.